एक ओर Modi जी चावल, आटे, दूध, लस्सी, छाछ पर जीएसटी लगा रहे हैं, जिससे आम आदमी की परेशानी रोज बढ़ रही है। वहीं उनके मंत्री जी को पंद्रह रुपए का एक भुट्टा बहुत महंगा लग रहा है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। इतना सब कुछ महंगा हो गया, ये Modi जी के मंत्री को नहीं दिखता है, लेकिन एक गरीब लड़का जो भुट्टा बेचकर अपना घर परिवार चलाता है, उससे भुट्टा खरीदने को लेकर Modi जी के मंत्री मोल भाव कर रहे हैं। एक गरीब लड़का जो भुट्टा बेचकर अपना घर परिवार चलाता है, उससे भुट्टा खरीदने को लेकर मोल भाव कर रहे केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मंत्री जी अपने काफिले को लेकर जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने भुट्टा भूनते एक लड़के को देखा और उनका मन भुट्टा खाने का हो गया। एकदम चकाचक उजले गाड़ी में से उजला कुर्ता पैजामा और ऊपर से Modi जैकेट पहने मंत्री जी गाड़ी से उतरते हैं और सड़क किनारे भुट्टा बेच रहे एक लड़के को कहते हैं, भुट-, एक भुट्टा कितने का है जी? तो भुट्टा बेचने वाला लड़का बोलता है, पंद्रह रुपए में एक है। तो मंत्री जी बोलते हैं, अरे इतना महंगा भुट्टा थोड़े मिलता है। फिर लड़का जवाब देता है, आपकी गाड़ी को देखकर इसका दाम नहीं बढ़ाए हैं सर, पंद्रह रुपए में ही एक भुट्टा मिलता है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो विपक्ष द्वारा जमकर वायरल किया जा रहा है कि Modi जी के मंत्री तो दिखावे में Modi जी से भी कई कोस आगे निकल गए हैं। कौन है ये मंत्री और उस लड़के से कितना मोल भाव कर रहे हैं, यह पूरी बात हम आपको आगे बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री और मध्य प्रदेश के मंडला से भाजपा सांसद फग्गन सिंह कुलस्ते अपने काफिले को लेकर सिवनी से मंडला जा रहे थे। इसी दौरान उन्होंने रास्ते में एक लड़के को भुट्टा बेचते देखा तो उनका मन भुट्टा खाने को कर गया। अपने काफिले को रोककर खुद गाड़ी से उतरे और भुट्टा बेचने वाले युवक के पास जाकर बोले, एक भुट्टा कितने में देते हो? तो युवक ने जवाब दिया, पंद्रह रुपए का एक है सर। मंत्री जी को पंद्रह रुपए का एक भुट्टा बहुत महंगा लग गया और वे भुट्टे वाले से मोल भाव करने लगे। तो युवक बोलता है, आपकी इस बड़ी चकाचक गाड़ी को देखकर मैंने भुट्टे का दाम नहीं बढ़ाया है, सब लोग को एक भुट्टा पंद्रह रुपए में ही देता हूँ। फिर मंत्री जी बोलते हैं, अरे हमारे यहाँ तो एक फ्री में मिलता है। मंत्री जी कहते हैं, जितना भुट्टा है उतना ही मेरे लिए पैक कर दो, बढ़िया से नमक नींबू लगा कर देना, पेपर है तो उसमें लपेट भी दो। लड़के के पास तीन भुना हुआ भुट्टा होता है। मंत्री जी फिर पूछते हैं, अरे तीन भुट्टे का कितना पैसा लोगे? तो लड़का कहता है, पैंतालीस दे दीजिए सर। पैंतालीस सुनकर फिर मंत्री जी हैरान हो जाते हैं। मंत्री जी दोबारा पूछते हैं, पैंतालीस हुआ? लड़का कहता है, जी पैंतालीस रुपया हुआ सर। आपकी गाड़ी को देखकर मैंने इसका दाम नहीं बढ़ाया है, इसका पैंतालीस रुपया दाम है, इसलिए मैं आपसे पैंतालीस रुपया मांग रहा हूँ, इतने में ही सबको बेचता हूँ। उसके बाद मंत्री जी ने अपने जेब से पचास रुपए का नोट निकाला और भुट्टा खरीदने वाले को दे दिया। भुट्टा खरीदने के दौरान फग्गन सिंह लड़के से पूछते हैं, तुम एक भुट्टा कितने के लाते हो? तो लड़के ने बताया, थोक में ए-, एक भुट्टा पाँच का पड़ता है, लेकिन हम इसे बहुत दूर से लाते हैं, इसलिए हम इसे पंद्रह का बेचते हैं। तो मंत्री जी कहते हैं, लाते पाँच का हो, हमें देते पंद्रह का हो, हमें ही लूट लो।
मंत्री जी ने खुद अपने Twitter हैंडल से इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा था, आज सिवनी से मांडला जाते हुए स्थानीय भुट्टे का स्वाद लिया। हम सभी को स्थानीय किसानों और छोटे दुकानदारों से खाद्य वस्तुओं को खरीदना चाहिए, जिससे उनको रोजगार और हमें मिलावट रहित वस्तुएं मिलेंगी। और उसमें उन्होंने बीजेपी फॉर मांडला और बीजेपी फॉर एमपी को टैग किया था। उनके द्वारा ट्वीट किया गया वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। लोग कह रहे हैं, अगर Modi जी की नज़र इस भुट्टे पर पड़ गई तो इस पर भी वे जीएसटी लगा देंगे, तब मंत्री जी को यह भुट्टा और भी महंगा लगेगा। कांग्रेस के नेता श्रीनिवास ने तंज कसते हुए लिखा है, ये केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते हैं, इन्हें गरीब रेहड़ी वाले द्वारा बेचा जा रहा भुट्टा महंगा लग रहा है, लेकिन हजार रुपए से ज्यादा का एक सिलेंडर और सौ रुपए लीटर पेट्रोल इनको नजर नहीं आता है। गरीबों का क्या हाल होता होगा, इन पर इनका कोई ध्यान नहीं जाता है। धन्यवाद Modi जी, इनकी आंखों पर जो आपने पट्टी बांध दिया है। जिस तरह से देश के गरीब लोगों पर बेतहाशा महंगाई की मार पड़ रही है, वैसे में मंत्री जी का यह वीडियो मौजूदा स्थिति क्या है, मौजूदे मौजूदा स्थिति में महंगाई की क्या स्थिति है, इस बारे में बहुत कुछ बयान करता है। बाकी मंत्री जी के मोल भाव पर आपका क्या कहना है, क्या एक गरीब रेहड़ी वाले से मोल भाव करना उचित है, यह हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल, बहुत बहुत धन्यवाद।